हरदोई न्यायालय ने सुनाई गैर इरादतन हत्या में दो आरोपियों को 10 साल की कैद।
ढकोना
कोना पिपरी निवासी युवक की पीट कर की गई थी हत्या।
हरदोई।
हरदोई कचहरी में सहायक जिला शासकीय अधिवक्ता सूरज पाल ने बताया कि बेनीगंज थाना क्षेत्र के ढकोना पिपरी निवासी रामपाल 17 अगस्त 2018 को दोपहर एक बजे गांव के बाहर तालाब में मछली पकड़ने के लिए गए हुए थे। वहां पर गांव के ही मुंशी व छोटू से विवाद हो गया। दोनों रामपाल को जमकर पीटने लगे। इसके बाद में वह गंभीर रूप से घायल हो गया। 22 अगस्त 2018 को रामपाल की लखनऊ में उपचार के दौरान मौत हो गई। इस मामले में रामपाल की पत्नी महादेई ने थाने में मुंशी व छोटे के खिलाफ गैर इरादतन हत्या की रिपोर्ट दर्ज कराई। न्यायालय में दोनों अभियुक्तों को गैर इरादतन हत्या का दोषी करार देते हुए दस दस साल की कैद व चार चार हजार रुपए का अर्थदंड लगाया है। न्यायालय ने यह भी आदेश दिया है कि अर्थदंड धनराशि में से आधी रामपाल की पत्नी को दिलाई जाए। हरदोई के अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार ने बताया कि आरोपियों को गिरफ्तार करने के बाद में अदालत के निर्देशानुसार जेल भेजने की कार्रवाई की गई है। बताते चले कि जनपद न्यायाधीश सुरेंद्र सिंह प्रथम ने गैर इरादतन हत्या के मामले में दोनों लोगों को दस दस साल की कैद की सजा सुनाई है और चार चार हजार रुपए का अर्थदंड भी लगाया है।